असलाम अलेकुम नाजरीन महा यहां सेयद मुनवर आलम आईं तवहां डिसी रहाइबर फ्रॉम जुनाइडिन इस्टेट्स अफ अमेरिका असा मौचूद आए हूं मिट्रम अलेक्शन थी विया हैं अई उना जना ताइज अची रहा हैं छाप रिपबिलिकन्स आईं डेमोक अलेक्शन में वदीक कामयाभी हासल करना अन्या ताइज रिपबिलिकन्स के कामयाभी हासल थी या पर छा हुआ उनन जी तवाकवाज मुताबिक आहे या ना है चार रिपबिकान्स जीका सोची रहा हुआ तो वदी चेंज दी छाह हुआ है या ना या है केड़ा अवामी अलेक्शन में डेमोक्रेट्स ते उनन जो असर थे हुआ आई पब्लिक उनन खा फिरी वईया है बाइडन जी हकूमत छा मुश्किल में इंदी आई सेनिट में जेका उनन जी बरतरिया है या ना है को आने इनन टाइम ताइं जेका बरतरिया वो केंजी थी थी आई अगर र सर्याइट अन्ट एहम खानून साजी जेका है वा रहजी बींदी मुक्तलिस सवालन इन्हीं पोग्राम में असा सौल्व कंदा से असांखे अजवाइन के हुआ सीनियर सहापी तज्जिया निगार मौईस फ अमेरिका में कम गंदर हिते मशूर सहापी असपर इमाम साब अस कि इस डहमर्युक्रिण और में क्या में कि इस 59th है तत्रे चाहाय छोस प्रता यह दिय्व हो सक है वान सेमिली जेश और पर इस डॉनाने गर फ और इंत्खाल कर जाता है है वह से लेकिन रिवायती तौर पर अम्रिका में यह toutा है वह एक किसे उस वक्त के जो हुकुम्रा होते हैं जो उसके उसके हवाले लिए कि उसके हावाले से मेंदा है ृस्वाह कला मुलक तो से अमेरान चरशीट है और जो जैसलि fool that तो एक अमरीकी मेशत भी दिनिया के दिगर मुलकों की तरह अमरीकी मेशत भी काफी मुतासर है तो इसलिए यह सदर बाइडन जो है फ़ड़ा दबाव में हैं और वैसे भी मेट्रम एलेक्शन रवायती तौर पर हमेशा अपोजिशन ही जिती है सेवाए पूरी तारीख में सिर्फ तीन बार ऐसा हुआ है कि अपोजिशन नहीं जी सकी और इक्तिदार जिन लोगों के पास था उनकी इतनी अच्छी थी कि लेकिन इस लिए तक सेनेट के अंदर बराबर बराबर है जिए और पहले भी बराबर थे जिए लेकिन उस तवकों के मताबिक नहीं हुआ जो वाइस प्रेजडेंट उसका वोड भी सेनेट में शमार होता तो इस तरीके से अभी तक वो बरतरी हासिल नहीं कर से कि लेकिन आवान जीनी में यानि कॉंग्रेस के अंदर उसमें तो नहीं है अक्सरियत हासिल कर लिए और उसके नतीजे में आएंदा दो साल के दोरान स पासकर जो बड़े फिनेंशल बिल है योक्रेन की जो मदद के लिए फिनेंशल बिल है इसकी अपरूबल बैरल सेनेट ने देनी होती है अगर कॉंग्रेस नहीं दी तो एक तातुल की शिकार का मसला होगा और मजीद खानून साजियां भी और खास तूर पर जो एहम फैसले हैं इंफलेशन के अवाल से महगाई के अवाल से और जब जर्नल एक्सट्रेंग खरीब आते हैं तो जो हुकम्रा जमात होती है वो कुछ ऐसे इंसेंटिव और ऐसे रिलीव देती है कि उनका वोड बैंक पलट कर आए लिए देखें सबसे अहम बात यह कि यहां पर जनी एक पार्लिमेंट देती है और पार्लिमेंट की बिल की मनजूरी ना दोने की ही वज़ा से यहां सरकारी अदारों जो अदारों के तंखाओं के अदाएगी या दिगर तमाम अदाएगियां भी रुकी हैं यानि माजी में ऐसा होता रहा है कि वाद आपता चूंके फिनेंशल ब पारे तो काम भी नहीं ले सकते तो यह कानून की तहट उसके अपर यह कावंदी तो लोगों घर पे वेजिया थैंड़ पार्लिमेंट और यह माजी में भी ऐसा भी होता रहा है यह पार्लिमेंट फैनेंशल बिल की मनजूरी नहीं देती अखरजात क्या हर हर महीने और हाद उसने किस तरीके से यहां पे असर डाला इंफलेशन कौन-कौन से सेक्टर में ऐसी बड़ी जिसकी वज़ा से अब डिमोक्रेट्स को जड़ा सा परिशानी के सामने हैं तेके ना यह मसला यह था कि तकरीबन पेंडमिक के दौरान दो से धाय साल तक लोग घरों में बैठे रह से यह थावारोम कर रहे लेकिन वजह त्माम सरक्रमिया मौतर होकर रह गए थी बडसों यह सिलसला रहा जाहिर उसके नतीजे में पैदावार मुतासिर यह था कि शुनक्वार इस वाक्ति अब उसके अस्रात आ रहे हैं इसी तरह माजी में जो यह यह सत्थक हुआ था कि मै जानता हूँ कही लोगों के जिनके बागात थे और उसमें फल तोड़ने के लिए मजदूर नहीं थे तो वो फल उनको जाय करने पड़े जाय करने पर इस तरह की चीज़ें हुई है तो उसके नतीजे में जायर है उसका अच्छा कुछ इमिग्रेशन के हवाले से भी जैसे के आ टरॉम की पॉलिसी थी और फिर रिपबलिकन ने जो इमिग्रेशन पॉलिसी जैस और मुक्तलिफ लोगों के लिए पॉलिसी जैस की उस पर भी कोई क्रिटिसिंजम के सामना इस वक्त बाइडल को है क्योंके उन्हों को तबदील किया ने नहीं नहीं कोई तबदील किया तो उसके नतीजे में वहां पी यह हो रहा है कि जो यह जो मेकसिको के बार्डर से बढ़ी तादाद में लोग आ रहे हैं और उन इलाखों के जो गवर्णर हैं रिपबलिकन से उन्हों ने इतिजाजन यह शुरू कर दिया है कि वह बसों में भरते हैं और यहां वाशिंटन भ जाएंगे बैश्तर निर्टाइश तो आगें दो तीन के खास कर जिए चुके जो वोटिंग का अमल यहां होता है उसमें प्री वोटिंग राज़ा होती है उसमें टाके जरी जाते हैं लोग पहले भी जाके वोट डालते हैं तो वह तकरीबन निस वोटर तो उसी वक्त अपन क्याती है तुल जा प्रिब हो तो उसमें जब हो बट कि जो नहां टाकी होता है तॉ 허क्षपिए लोगों यहां का सिस्टम इस तरह का है के कि तो लोग तवज्ज़ देते हैं और उसमें अपना वो जुरूर कार्स करते हैं आखरी सवाल आखरी सवाल आप से क्या ये मिड टर्म एलेक्शन जनरल एलेक्शन पर मुकमल असर अंदाज होंगे नहीं या पिर चेंज भी आ जाती है नहीं बिल्कुल चेंज भी आ सकती है और अगर बजाहर ऐसा लग मीराँ के पास कोई लीडर्शीप इतनी है मुस्तैकर हो लेकिन अगर कोई अची अच्छी डेशीप आती है यह उस्प्राइब सामने आए इसी तरह और कोई और लिडर्शीप आती है इस दो रहां आएंदा दो साल के अंदर में के लिए अभी अप और आल जेको तज्जी होआ खास थोड़ते मिड टर्म अलेक्शन जा हवाले सां वो भरपूर तरीक से अस्पर इमाम साब यह बयान कहे हो पांजे नाजरीन जे लाए सां यह बदाएं तो बिंटर इंडियन में यह मुकंबल नताइज अची मीदा आई लोवर जेको हाउसा उ उनके नकसान में नी नी ही थीन तो आई जेको वडी खांड टा जी खानोन साजिया उन् northeast के मुश्किलात अची सगन्थी हूं पर अचयत आई उन्न पांजी अक्सारियत अचयत अन्यात आई परकरार रखी हा अईं इन्हाइ अक्सारियत ज जे को हाने रिपब्लिकन्स जे लाए माहोल ठेवा उनने के तब्दील करने